Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. I am Kritarth Melkani और आज के इस वीडियो में हम CLASS-12 GEOGRAPHY का sample paper डिस्कस करने वाले हैं फॉर term2exam. और 35 मार्क्स का आप लोगों का Geography पेपर रहेगा टर्म 2 के लिए। एंड देखो, जितनी भी बात थी ना कि पेपर का पैटर्न चेंज हो जाएगा, वो सब पर एक तरह से फुल स्टॉप लग चुका है बिकॉज सीबीएसई ने ये sample paper रिलीज कर दिया है। तो 5 सेक्शंस में पेपर डिवाइडेड रहेगा, ए बी सी डी ई। इसमें आप लोगों के 2 मार्क्स क्वेश्चन रहेंगे, 3 मार्क का क्वेश्चन रहेंगे एंड 5 मार्क्स क्वेश्चन रहेंगे अलॉन्ग विद द मैप, जो कि 5 मार्क्स का वेटेज है। ठीक है, 2 घंटे आप लोगों को मिलेंगे इस पेपर को सॉल्व करने के लिए and it will be a pen paper exam कि आप जाओगे, आप लोगों को एक सब्जेक्टिव शीट वगैरह मिलेंगी जैसा नॉर्मली होता था। आप लोगों के टर्म 1 की तरह एमसीक्यूज नहीं आएंगे। सो देखो, सबसे पहला क्वेश्चन सेक्शन ए में है। Section A very short answers question का सेक्शन है, जिसमें आप लोगों को 3 क्वेश्चन है, ये तीनों आप लोगों को अटेम्प्ट करने हैं and each question carries your 2 mark. ठीक है, तो सबसे पहला question, explain the prominent features of traditional large scale industrial regions. तो traditional large scale industrial regions वो regions which are based on heavy industries like आपका कोल या फिर आयरन स्मेल्टिंग, तो इनके आप लोगों को फीचर्स बताने हैं traditional large scale industrial regions के। अब हम चलते हैं मार्किंग स्कीम पर, क्योंकि हमारा पूरा डिस्कशन बेस्ड रहेगा आपके मार्किंग स्कीम पर, जो कि सीबीएसई ने ही रिलीज किया along with your sample question paper. ठीक है, तो traditional industrial regions can be recognised by high proportion of employment in manufacturing industry की यहाँ मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट रहेगा, लोग मतलब रोजगार सबसे ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में होगा। हाई डेंसिटी हाउसिंग मतलब close close service quarters kind of बने रहेंगे, of even often of inferior type मतलब वो बहुत पुराने तरह से मतलब जर्जर हालत में जिसे हम कहें, and poor services, unattractive environment, for example pollution, waste heaps and so on, because ये ट्रेडिशनल इंडस्ट्रियल रीजन्स हैं। लाइक बहुत पहले ही एस्टेब्लिश हुई थी इंडस्ट्रीज, चाहे आप लोगों का कोई कोल स्मेल्टिंग प्लांट हो तो आसपास जो एक तरह से सर्विस क्वार्टर वगैरह होते हैं ना, तो I am sure आप लोग समझ पा रहे होंगे इस चीज़ को। और यहाँ प्रॉब्लम्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट रहती हैं, emigration and direct land areas caused by closure of factories, कि traditional large scale industrial regions थे एक समय पर, पर अब बहुत सारी फैक्ट्रीज इसमें बंद हो चुकी हैं, तो अनएम्प्लॉयमेंट का प्रॉब्लम रहता है लोगों के पास, एंड एक तरह से लैंड एरियाज भी उतने मतलब प्रॉपर नहीं हैं, तो मतलब इस तरह से आप कह सकते हो ये ट्रेडिशनल इंडस्ट्रियल रीजन्स के फैक्टर्स हैं। ठीक हो गया। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पे, जो कह रहा है डिफाइन टर्शियरी एक्टिविटीज। तो टर्शियरी एक्टिविटीज सिंपल सा, अब हम वापस चलते हैं आपकी मार्किंग स्कीम पे कि वो activities which involve the commercial output of services rather than production of tangible goods. ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में क्या होता है, आप लोगों का फॉर एग्जांपल कॉटन गई मशीन के अंदर, उससे कपड़ा बन के आ रहा है, ठीक है, क्लॉथ बन के आ रहा है। बट टर्शियरी एक्टिविटीज में क्या होता है, सर्विसेज का प्रोडक्शन आप लोगों का हो रहा होता है। लाइक आप लोगों के फॉर एग्जांपल टीचर हैं, वो एक सेंस में एक सर्विस दे रहे हैं अपनी, कोई लॉयर है, आप उसको हायर करते हो आपका कोई केस लड़ने, तो वो एक सर्विस आपको प्रोवाइड कर रहा है। ठीक है, तो टर्शियरी एक्टिविटीज में आप लोगों का rather than production of tangible goods, tangible goods यानी जिन्हें आप छू सकते हो, फील कर सकते हो, which are normally produced by your manufacturing sector, tertiary activities में आप लोगों की सर्विसेज का प्रोडक्शन होता है। ठीक है, इसमें आप लोगों का इलेक्ट्रीशियन आ सकता है, बार्बर आ सकता है, बहुत सारे शॉपकीपर आ सकते हैं, ड्राइवर, बहुत सारी चीजें इसमें है। ठीक है, तो इसके एक दो एग्जाम्पल्स आप लोग लिख लीजिएगा exam में अगर ये पूछा जाए।
तो क्वेश्चन नंबर टू ये था आप लोगों का, और ये दो मार्क्स से क्वेश्चन है, तो देखो इसमें वर्ड लिमिट एक्सीड मत करना, मतलब बेटर रहेगा कि आप लोग ये जो exam है इन पॉइंट वाइज अगर लिखो, क्योंकि क्या होता है ना पॉइंट वाइज मतलब एग्जामिनर भी जो होते हैं उनको मतलब लॉन्ग लॉन्ग पैराग्राफ्स पढ़ने में थोड़ा सा रहता है कि ठीक है, तो रिकमेंडेड यही रहता है कि आप लोग पॉइंट वाइज आंसर्स लिखो ताकि एग्जामिनर को डायरेक्ट वो चीज़ मतलब आंखों के सामने आए जो पॉइंट ढूंढना चाह रहे हैं आपके आंसर्स में, एंड आप वो आपको मार्क कर लें एंड आगे बढ़ें, ठीक है। तो पैराग्राफ्स कम से कम लिखिएगा, आप फोकस ज़्यादा आपका इस बात पे रहना चाहिए कि आप पॉइंट वाइज आंसर्स लिखिएगा, ठीक है। मैंने भी अपने टाइम पे जितने भी exam दिए थे वो पॉइंट वाइज ही मैंने आंसर्स लिखे थे, ठीक है। और थर्ड है आप लोगों का differentiate between retail trading and wholesale trading. तो देखो रिटेल ट्रेडिंग और होलसेल ट्रेडिंग का सिंपल सा मतलब ये है कि रिटेल ट्रेडिंग में क्या होता है, goods are directly sold to consumers. आप शॉपकीपर के पास गए, ठीक है, आपने आप पार्ले जी बिस्किट लेने गए तो डायरेक्टली शॉपकीपर ने आपको दिया, तो it is a kind of retail trading. But आपके होलसेल ट्रेडिंग में क्या होता है कि एक बल्क बिजनेस होता है, बहुत सारे मतलब, अ, क्विंटल्स में आप लोगों की मतलब प्रोडक्ट्स आ रहे होते हैं एंड उसके बाद वो सप्लाई होते हैं आप लोगों के रिटेलर्स को, ठीक है। सिंपल सा कि आप मार्केट में चले जाएं तो कोई मतलब एक बिग होलसेलर है वो सप्लाई करेगा आपके रिटेलर को, तो होलसेल बिजनेस आपका, अ, constitute bulk business through numerous intermediary merchants की पहले उनके पास बल्क में चीजें आएंगी फिर वो सप्लाई करेंगे उसको, ठीक है। तो ये आप लोगों के, अ, retail trading and wholesale trading का पॉइंट रहा। और इसमें एक और ऑप्शनल क्वेश्चन है, मतलब इसके जगह आप इसे अटेम्प्ट कर सकते हो कि differentiate between departmental stores and chain stores. तो डिपार्टमेंटल स्टोर क्या होते हैं? Departmental store, uh, delegate responsibility and authority to departmental heads for purchasing of commodities. कि डिपार्टमेंटल स्टोर क्या होता है कि आप किसी भी उसमें जाएं तो अलग-अलग सेक्शंस आप लोगों के बने होते हैं ना, तो वैसे ही उनके डिपार्टमेंट हेड होते हैं, लाइक टॉय सेक्शन होगा आप लोगों का या फिर आप लोगों का क्लोथिंग सेक्शन हो, तो उसमें अलग-अलग डिपार्टमेंट के हेड्स होते हैं कि क्लोथिंग सेक्शन का, आप लोगों के फूड एंड एडिबल का, तो वो एक एक सेंस में परचेस करते हैं आपकी कमोडिटीज की स्टोर में क्या-क्या चीज़ें आ रही हैं, तो उनके अलग-अलग, अ, एक काइंड ऑफ, अ, मतलब डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के जो हेड्स हैं वो चीज़ इसको डिसाइड करते हैं। और चेन स्टोर्स क्या होते हैं? चेन स्टोर फॉर एग्जांपल कोई एक चेन होती है ना, फ्रेंचाइज जिसे हम कह सकते हैं, लाइक आप इजी डे का कह लीजिए या फिर रिलायंस मार्केट, ये जितने भी हैं तो they are able to purchase merchandise most economically, ठीक है। लाइक आप जनरली देखिएगा कोई भी प्रोडक्ट आप जियो मार्केट, रिलायंस मार्केट में जाएं तो आपको देखने को मिलेगा कि ये जो नॉर्मल आप लोग की मार्केट है वहां से आपको कम प्राइस में मिल रहा है, ठीक है। तो आप सोचोगे कि यार हमें यहाँ कम प्राइस में मिल रहा है, हम यहाँ से खरीद लेते हैं। उसका मेन रीजन ये है कि वो बल्क में खरीद रहे हैं and they are able to purchase the merchandise most economically, ठीक है, क्योंकि वो डायरेक्ट एक सेंस में मैन्युफैक्चर, ठीक है, लाइक रिलायंस मार्केट है आप लोगों की, वो डायरेक्ट अगर कोई प्रोडक्ट की कंपनी उससे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट है उसका, तो डायरेक्ट वहां उसके पास सामान आ रहा है, ठीक है, तो इसलिए आपको भी एक तरह से सस्ते रेट में मिल जा रहा है। और ऑफन क्या होता है कि मतलब कई बार ये होता है, जैसे ये आप लोगों के चेन स्टोर्स हैं, तो कई बार क्या करते हैं कि जो कंपनीज होती हैं वो अपने उन, उनसे जो कंपनी प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर रही है उनसे अपनी स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग कि हमें इस तरह का प्रोडक्ट चाहिए, मतलब इस साइज के हमें पैकेट चाहिए आप लोगों के, फॉर एग्जांपल डिटर्जेंट का है तो हमें टेन के जी का चाहिए या फिफ्टीन के जी का चाहिए, तो इस तरह से उसे स्पेसिफाई कर देते हैं। तो ये डिफरेंस रहा आप लोगों के डिपार्टमेंटल एंड चेन स्टोर्स का। और देखो ये सभी चीज़ें आप लोगों के एनसीईआरटी बुक में हैं, आप मार्किंग स्कीम में पढ़िएगा, जितनी भी चीज़ें आप लोगों की लिखी है ना सारे एनसीईआरटी के पॉइंट्स हैं। तो इसलिए अगर आप सोचें कि हम कोई और हेल्प बुक रेफर कर लें, उससे हम आंसर्स प्रिपेयर कर लें, तो यार दैट वोंट हेल्प यू। मतलब सीधी सी बात, बिकॉज, अ, जो एग्जामिनर के पास भी मार्किंग स्कीम जाती है ना, जब आपकी कॉपीज जाती हैं उसके साथ जो सीबीएसई मार्किंग स्कीम देता है, जो भी आपका पेपर आएगा उसके बाद मोस्टली उसमें जो पॉइंट्स होते हैं ना वो एनसीईआरटी से ही होते हैं। तो इसलिए आपको एनसीईआरटी के पॉइंट्स मेंशन करना जरूरी है। एंड Geography में खासकर, लाइक दूसरे सब्जेक्ट में भले ही आप थोड़ा बहुत चेंज भी कर सकते हो, बट Geography में आप एनसीईआरटी के मतलब कंप्लीट कर लो एक बार, you will get full marks. Okay, अब, अ, सेक्शन भी आपका एक सोर्स बेस्ड क्वेश्चन है जिसमें आप लोगों के मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री का जो एक बॉक्स बना था चैप्टर सिक्स में, वो आप लोगों को दे दिया है उसका कंटेंट कि manufacturing literally means to make by hand, however now it includes कि पहले मैन्युफैक्चरिंग का मतलब था कि हाथ से बनाना कोई भी चीज़ को, लाइक आपका बास्केट वीविंग हो गया या फिर कोई ऐसी भी दूसरी चीज़ हो गई, पर आज की डेट पे it includes goods made by machine, कि हम कहते हैं ना मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, आपका मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, कंस्ट्रक्शन सेक्टर, वैसे ही मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में आज के प्रेजेंट डे हो गया है टू मेड बाय मशीन्स, की मतलब मशीन्स के द्वारा बनना कोई भी प्रोडक्ट को। इट्स, uh, एसेंशियल है प्रोसेस। अब मैन्युफैक्चरिंग क्या है देखो, it is a process which involves transforming raw materials into finished goods of higher value for sale in local और डिस्टेंट मार्केट्स। लाइक आपकी कॉटन है, कॉटन को हमने मशीन में डाला, वो आपका एक ब्यूटीफुल कपड़ा बन के आ गई। तो ये आप लोगों का एक प्रोसेस है मैन्युफैक्चरिंग में जो इन्वॉल्व होता है। एग्जाम्पल था कॉटन फैब्रिक का। और एन इंडस्ट्री, देखो दोनों चीज़ अलग अलग है, वैसे हम लिटरल टर्म्स में देखें तो मैन्युफैक्चरिंग भी अलग है और इंडस्ट्री भी अलग है। इंडस्ट्री की हम बात करें तो it is a geographically located manufacturing unit, वहाँ मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस हो रही है, uh, where, uh, the books of accounts are maintain कि कितना प्रोडक्शन हुआ इस साल, हमारा कितना रेवेन्यू हुआ, and records under a management system. तो इंडस्ट्री ये चीज़ होती है कि एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट जहाँ आप लोगों के सेल एंड परचेज ये सारे अकाउंट्स मैनेज हो रहे हैं। As the term industry is comprehensive, it is also used as synonymous with manufacturing, कि हम कहते हैं कि रिलायंस इंडस्ट्री, रिलायंस मैन्युफैक्चरिंग, तो कई बार ये सिनोनिमस भी यूज होती है क्योंकि एक सेंस में यहाँ मैन्युफैक्चरिंग ही हो रही है। पर हालांकि there are other industries, like हम इसमें एग्जांपल दिया ना कि स्टील इंडस्ट्री हम कहते हैं, हम केमिकल इंडस्ट्री कहते हैं, हमें लगता है कि हाँ ठीक है केमिकल बन रहा है वहाँ, आप लोगों का एक सेंस में, अ, स्टील बन रहा है वहाँ, स्टील का प्रोडक्शन हो रहा है, but there are many activities which are not carried on in factories, पर जिसे हम इंडस्ट्री में फिर भी कहते हैं। लाइक हम कहते हैं ना एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री, आपका टूरिज्म इंडस्ट्री, आप देखो तो यहाँ कोई प्रोडक्शन एज सच नहीं हो रहा है कि आप लोगों की कोई, अ, मतलब कोई कपड़ा निकल के आ रहा है क्या, कोई गुड निकल के आ रहा है इसमें से बाहर प्रोडक्शन के बाद, पर आप लोगों का मतलब एक सेंस में ये मतलब डिफरेंट चीजें भी आजकल हम यूज करते हैं कि एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री भी हम कहते हैं एंड टूरिज्म इंडस्ट्री कहते हैं। So for clarity the longer expression manufacturing industry is used, कि अगर हमें मतलब पर्टिकुलरली किसी स्टील प्लांट के बारे में बात करना है जो स्टील बना रहा है, तो हम उसे मतलब ये टर्म यूज करते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री, बिकॉज इंडस्ट्री अकेले में तो हम इस्तेमाल नहीं कर सकते ना, बिकॉज जरूरी नहीं है कि, अ, मतलब इंडस्ट्री है तो मैन्युफैक्चरिंग हो ही रही होगी। Like we have example of tourism industry and entertainment industry, और मैन्युफैक्चरिंग सिंपल भी हम यूज़ नहीं करते। सो टुडे अगर हम किसी ऐसे इंडस्ट्री के लिए यूज़ करना है जो स्टील बनानी है, बना रही है, कपड़ा बना रही है, वी यूज़ मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री। और देखो यार, अगर आप लोगों को ये लग रहा है कि मैं इतना ज़्यादा एक्सप्लेन क्यों कर रहा हूँ, आप लोग बोर हो रहे हो, तो आप इसे स्किप करके डायरेक्ट क्वेश्चंस पे आ सकते हो, बिकॉज बहुत सारे बच्चों को ये समझना होता है, इसलिए मैं उन बच्चों को समझा रहा हूँ। अगर आप लोगों को चीज़ क्लियर है ऑलरेडी तो आप डायरेक्ट आप क्वेश्चंस पे आ जाओ। तो 4.1 क्वेश्चन है, what do you understand by the term manufacturing. तो मैन्युफैक्चरिंग सिंपल से क्वेश्चन है। देखो मैन्युफैक्चरिंग को सिंपल सा इस पैराग्राफ से उठा के लिख दो कि it is the process which involves transforming raw materials into finished goods of higher value. Marking scheme में क्या लिखा है वो देखें हम, तो वही कि manufacturing literally means to make by hand, however now it includes goods made by machine. तो कोई भी आप डेफिनेशन इनमें से लिख सकते हो कि ठीक है, कि या तो आप लिख लो कि means to make by hand, however now it includes made by machine, कि ये प्रोसेस है, आप इस तरह भी बता सकते हो उसको। और इसमें नेक्स्ट है क्वेश्चन जो आपका, वो है कि manufacturing involves value addition, explain with any suitable example, कि कैसे आप लोगों की जो मैन्युफैक्चरिंग है वो वैल्यू ऐड करती है। ठीक है, तो वैल्यू ऐड कैसे करती है, सिंपल सी बात। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल है कि रॉ कॉटन, इसका एग्जाम्पल सबसे बेस्ट है कि रॉ कॉटन को आप जब डालोगे तो रॉ कॉटन की वैल्यू बहुत कम है। फॉर एग्जाम्पल आप कहोगे कि टेन रुपीज़ के जी में आप लोगों को कॉटन मिल जा रही है, जो रॉ कॉटन है, कच्ची, जो पेड़ से भी तोड़ी गई है, ठीक है। जब उसे ट्रांसफॉर्म किया जाएगा मशीन के थ्रू, उसे एक कपड़े में तब्दील किया जाएगा, उसे कन्वर्ट किया जाएगा, तो अब उसकी कॉस्ट हो जाएगी सिक्सटी रुपीज़ पर केजी या हंड्रेड रुपीज़ पर केजी, ठीक है। तो इस तरह से वैल्यू एडिशन हुआ और एक वैल्यूएबल फैब्रिक आप लोगों का बन गया। और ठीक है, तो ये चीज़ आप लोगों की थी कि कैसे मैन्युफैक्चरिंग एक सेंस में वैल्यू एडिशन आप लोगों का करती है। 4.3 है name the two industries which provide services rather than production of goods. तो वो दो इंडस्ट्रीज जो हम इंडस्ट्रीज तो कहते हैं but they provide a services, वहाँ प्रोडक्शन नहीं होता आपके गुड्स का। तो उसका सिंपल सा एग्जांपल जो यहाँ पर बात भी करी गई थी इस पैराग्राफ में, टूरिज्म इंडस्ट्री एंड आप लोगों का एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री। तो ये आप लोगों का सोर्स बेस्ड क्वेश्चन था, काफी ईजी था ये क्वेश्चन, पैराग्राफ पढ़ के भी आप इसे आंसर कर सकते थे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा section C short answer questions. तो इसमें आप लोगों के दो क्वेश्चंस रहेंगे, हर एक क्वेश्चन तीन नंबर का, ठीक है। तो जनरली क्या करना है, देखो तीन नंबर के क्वेश्चंस में आप लोग कोशिश करना कम से कम चार से पांच पॉइंट लिख रहे हो अगर आप पॉइंट वाइज जा रहे हो, ठीक है। बाकी मतलब जितने फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस रहेंगे उसमें मैं आगे आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोगों के एटलीस्ट पांच मार्क्स का क्वेश्चन है कि तो आ, कोशिश करो कि यार सात आठ पॉइंट तो आप लिख के आओ, और हो सके तो टेन तक भी आप जा सकते हो, वो एक बेटर रहेगा, थोड़ा लेंथ आप लोगों को प्रोवाइड करेगा फाइव मार्क्स क्वेश्चन के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर। ये कह रहा है transport, road transport plays an vital role in the promotion of trade and tourism in the world, support this statement with three suitable arguments. तो आप लोगों को बताना है कि किस तरह से जो आप लोगों का रोड ट्रांसपोर्ट है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट है फॉर आप लोगों के ट्रेड एंड टूरिज्म, सिंपल सी बात, ठीक है। आप लोगों को इसे एक्सप्लेन करना है तीन पॉइंट्स में, या आप कहो तो तीन आर्ग्यूमेंट्स के साथ। तो सबसे पहला इसमें हम वापस marking scheme में चलते हैं। तो सबसे पहले समझा दो कि ट्रांसपोर्ट होता क्या है एक्चुअल में, कि लाइक आप स्टार्ट कर सकते हो कि ट्रांसपोर्ट एक ऐसी फैसिलिटी जिससे लोग एंड जितने मैन्युफैक्चर्ड गुड्स होते हैं they are you know carried from one location to another. और फिर आप कह सकते हो कि मतलब एक पॉइंट इस तरह से डाल सकते हो कि road transport is very vital for you know trade and tourism, फिर आप डैश करके समझा सकते हो आपके तीन आर्ग्यूमेंट्स। लाइक सबसे पहले आ सकता है आप लोगों का कि modern society requires speedy and efficient transport system to assist in the production, distribution and consumption of goods. कि आप लोगों का रोड ट्रांसपोर्ट की बात की गई है ना, तो अगर बेटर रोड्स नहीं होंगी तो एक सेंस में आप लोगों का प्रोडक्शन प्रॉपर नहीं हो पाएगा, फैक्ट्री तक रॉ मटेरियल टाइम पर नहीं पहुंच पाएगा, और डिस्ट्रीब्यूट मतलब फैक्ट्री से बाहर जाकर वो रिटेल मार्केट्स में अगर roads, road network, road proper connectivity नहीं है तो वहां तक नहीं पहुंच पाएगा एंड कंज्यूमर भी उस गुड को कंज्यूम नहीं कर पाएंगे। इसलिए आप लोगों का रोड ट्रांसपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब नेक्स्ट एक पॉइंट है कि at every stage in this complex system the value of the material is significantly enhanced by transportation. कि देखो यार प्रोडक्शन हो रहा है आप लोगों का, तो मतलब ट्रांसपोर्ट के द्वारा क्या होता है ना कि जो वैल्यू है मटेरियल का वो इन्हांस होता है। मतलब वैल्यू इन द सेंस कि लाइक आप लोगों के फैक्ट्री में आया आप लोगों का रॉ वीट जिसे बनना है आप लोगों का पार्ले जी बिस्किट, तो जब फैक्ट्री से बाहर वो बन के जाएगा तो ट्रांसपोर्टेशन एक सेंस में आप लोग का इन्हांस करता है उसकी मतलब वैल्यू कह सकते हो आप लोग कि टाइम पर अगर आप लोगों को डिलीवरी चाहिए कि आप एक होलसेल बिजनेसमैन हो, आपको कहीं से ऑर्डर मिला है कि थाउजेंड पार्ले जी बिस्किट्स आपको चाहिए, तो आप फैक्ट्री में कॉन्टैक्ट करते हो, अगर टाइम पर आप लोगों को मिल जाए तो एक सेंस में मतलब वो वैल्यू भी इन्हांस हो रही है कि फैक्ट्री से टाइम पर निकल गया, और मतलब आप लोगों के लिए भी वो बहुत ज़्यादा वैल्यू करता है ना कि एक सेंस में आप लोग टाइम पर अपना ऑर्डर पूरा कर पाओगे। तो हर एक स्टेज में चाहे वो प्रोडक्शन हो, कंजम्पशन हो या डिस्ट्रीब्यूशन हो, जो वैल्यू ऑफ मटेरियल है सिग्निफिकेंटली इन्हांस बाय ट्रांसपोर्टेशन। अगर बेटर ट्रांसपोर्ट नहीं होगा तो हो सकता है टाइम पर प्रोडक्शन ना हो पाए, तो इसलिए एक सेंस में वैल्यू भी इंक्रीज करता है मटेरियल की। ठीक है, अब नेक्स्ट एक देखो टूरिज्म में marking scheme में एक ही पॉइंट दिया है, और आई थिंक ऐसा इसलिए बिकॉज एनसीईआरटी में भी इसका सिंगल एक ही पॉइंट दिया होगा। तो देखो इसमें क्या है कि इस opening up of tourist areas has been aided by improvement in transport facilities, कि जो आप लोगों के टूरिस्ट एरियाज नए नए ओपन हुए हैं ना, उनको आप लोगों की काफ़ी हद तक मदद करी है इंप्रूवमेंट इन ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ में। लाइक आप फॉर एग्जांपल किसी नेशनल पार्क जाने का प्लान कर रहे हो या किसी एक टूरिस्ट अट्रैक्शन जाने का प्लान कर रहे हो, अब वहाँ बेटर रोड्स नहीं है, आप पहुँच रहे हो बिल्कुल मतलब धक्के वाली, मतलब कह सकते हैं गड्ढे वाली रोड जिसे हम कहें, मतलब इम्प्रॉपर रोड है आप लोगों की, तो आप मतलब वहाँ पहुँचते पहुँचते परेशान हो जाओ कि रास्ते में कितने सारे गड्ढे थे, मतलब कितने आप लोगों के होल्स थे रास्ते में। तो इसलिए क्या नाम कहते हैं कि जो टूरिस्ट एरियाज हैं उनके ओपन होने से आप लोगों की बहुत ज़्यादा मतलब उसको हेल्प करी आप लोगों की रोड ट्रांसपोर्टेशन में। तो in the sense it is helping your tourism. अगर प्रॉपर आप लोगों की रोड नेटवर्क्स नहीं होंगे तो जो टूरिस्ट आ रहे होंगे वो नेक्स्ट टाइम कभी नहीं आएंगे, और फिर मतलब एक तरह से डिस्क्राइब करेंगे कि बहुत बेकार जगह है। मतलब आप ही देख लो कि हम फॉर एग्जांपल किसी जगह जाते हैं और रोड बहुत स्मूथ हो, हम कहते हैं यार वाह क्या रोड है, मक्खन जैसी रोड है, मतलब इतना स्मूथ है, मतलब ड्राइव करने में मज़ा आ गया। बट हम किसी ऐसी जगह जाएँ जहाँ रोड बहुत ख़राब है, उस पर गड्ढे हैं, वो ख़राब हो चुकी है, तो हम कहते हैं यार क्या जगह आ गए पता नहीं है। ठीक है, तो आई होप आप सब इस चीज़ को समझ रहे होगे। तो देखो ये चीज़ थी आप लोगों की जो क्वेश्चन पूछ रहा था क्वेश्चन फाइव कि किस तरह से आप लोगों का जो रोड ट्रांसपोर्ट है it plays an important role in trade and tourism. और देखो यहाँ पर इन द वर्ल्ड बोला था तो आप लोगों को वर्ल्ड के कंटेक्स्ट में यानी वर्ल्ड वाली बुक से यहाँ पर पॉइंट्स लिखने हैं। इंडिया अगर बोला होता तो आप इंडिया के कंटेक्स्ट में बात करते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ है जो आपको समझनी है, क्योंकि दो बुक्स आप लोगों की होती है, फंडामेंटल और India people and economy.
और सिक्स्थ क्वेश्चन है, satellites and computers have brought revolutionary changes in the present life of the people, elaborate the statement with 3 suitable example. तो 3 मार्क का अगेन एक क्वेश्चन है सिक्स वाला। इसमें और एक ऑप्शनल भी है कि, अ, evaluate the role and importance of roads in the economic development of India. जैसा मैंने बताया, देखो कंफ्यूज मत होना। अगर आप लोगों को देखो यहाँ पर जैसे क्वेश्चन 6 ये वाला है, ठीक है, कि सैटेलाइट्स एंड कंप्यूटर्स इनके द्वारा एक रेवोल्यूशनरी चेंज आ गया, मतलब एक क्रांति आ चुकी है लोगों की जिंदगी में। तो ये वर्ल्ड बुक के कंटेक्स्ट में कि आप लोगों को बाय डिफॉल्ट समझ लेना है कि ये वर्ल्ड बुक के कंटेक्स्ट में अगर इंडिया का आप लोगों को दिया जाता है ना, तो इस तरह से क्वेश्चन आता है कि evaluate the role and importance of, uh, roads in the economic development of India, मतलब मेंशन करेगा इंडिया। सिक्स देखते हैं सैटेलाइट्स एंड कंप्यूटर्स वाला, ये Fundamentals वाली बुक से है आप लोगों का। तो ये वही चीज़ की सैटेलाइट किस तरह से मतलब हमें हेल्प करती है कि मतलब जब भी एक सेंस में हम किसी अपने फ्रेंड को एसएमएस भेज रहे हो, हम टीवी पर कोई प्रोग्राम देख रहे हो, तो we are using a kind of satellite communication, ठीक है, कि आप लोगों का टीवी पूरा आप लोगों का जो सिग्नल है टीवी में वो सारे आप लोगों के सैटेलाइट के थ्रू आ रहे हैं। और they have rendered the unit cost and time of communication invariant in terms of distance, कि आप कितनी भी दूर क्यों ना हो, आप लोग सैटेलाइट के द्वारा अपने किसी मित्र से या किसी से भी संपर्क कर सकते हो। और टुडे वेदर फोरकास्टिंग, मतलब सैटेलाइट्स के द्वारा वेदर फोरकास्टिंग भी एक बहुत बड़ी, मतलब एक तरह से हम कह सकते हैं एक बहुत बड़ी एडवांटेज है, बून है for in saving the loss of life and property. कि कहीं अगर हम ये, अ, प्रेडिक्ट कर लें हमारा मौसम विभाग सैटेलाइट के द्वारा कि यहाँ पर आप लोगों का तूफान आने वाला है, तो हम मतलब आप देखते हो ना कि मतलब कोई भी तूफान आता है तो मतलब पहले कहते हैं कि वेदर फोरकास्ट था तो एक दो दिन पहले से यहाँ के गाँव खाली करा दिए गए। तो वही चीज़ मतलब जिससे अगर देखो पता नहीं होता सैटेलाइट के थ्रू कि तूफान आने वाला है तो, अ, मतलब, अ, बहुत ज़्यादा एक, एक सेंस में हम कह सकते हैं कि, अ, मतलब लाइफ एंड प्रॉपर्टी को नुकसान होता है। बट क्योंकि सैटेलाइट कम्युनिकेशन है हमारे पास, सैटेलाइट की फैसिलिटी है हमारे पास, तो हमने मतलब एक सेंस में वेदर फोरकास्टिंग के द्वारा उस जिंदगियों और मतलब कह सकते हैं जान माल को बचा लिया लोगों के। और as billions use the internet each year, cyber space will expand the contemporary economic social space of humans. तो जैसे जैसे क्योंकि हर साल मतलब इंटरनेट यूजर्स बढ़ते जा रहे हैं, उससे क्या होगा कि ई कॉमर्स बढ़ जाएगा, ई लर्निंग बढ़ जाएगा, ई गवर्नेंस बढ़ जाएगा। तो एक सेंस में आप लोग भी समझ सकते हो कि यार देखो कोविड जब से आया है हमारी मोस्टली चीज़ें इंटरनेट के थ्रू ही चल रही हैं, तो इंटरनेट एक सेंस में एक्सपैंड हुआ है, ठीक है। और ये हर साल होता है, बट कोविड के द्वारा तो कुछ ज़्यादा एक्सपैंड हो गया, बिकॉज जो नॉर्मल वर्क प्लेसेस हैं वो बंद हैं, schools generally most of the time बंद रहे, तो इंटरनेट ने इस तरह से यूज़ किया। और देखो ये वाला क्वेश्चन है ना, तो अगर आप लोग अपना आंसर डिफरेंट बनाना चाहते हो तो इसमें एक पॉइंट आप ये भी ऐड कर सकते हो कि कोविड टाइम्स में किस तरह से आप लोगों के सैटेलाइट कम्युनिकेशन का रेफरेंस देते हो कि इसने हमारी किस तरह से हेल्प करी, मतलब एक सेंस में वर्क फ्रॉम होम जो हो रहा था, तो इस सेंस में मतलब आप लोग अपने आंसर्स को एक मतलब यूनिकनेस प्रोवाइड कर सकते हो। बट देखो ऐसी चीज बाद में लिखना, when you complete your NCERT के पॉइंट्स, पहले एनसीईआरटी के पॉइंट्स आने चाहिए, लास्ट में कंक्लूड करते वक्त जो लास्ट पॉइंट्स होंगे आप लोगों के उनमें एक दो पॉइंट्स ऐसे डाल देना ताकि आप लोगों का आंसर एक डिफरेंट लगे, एक यूनिक लगे।
और मतलब रिलेट होना चाहिए, ठीक है, क्वेश्चन से, ऐसा नहीं कि बिल्कुल आप मतलब क्वेश्चन से रिलेटेड ही नहीं है वो चीज़ लिखा रहे हो। और the internet together with fax, television and radio, तो इनमें से आप लोग पॉइंट्स लिख सकते हो, ठीक है, कि मतलब ये मतलब सैटेलाइट कम्युनिकेशन के ये सब ये पार्ट्स हैं और ये किस तरह से हेल्प करते हैं। और लास्ट में कंक्लूड कर देना कि in these modern communication system more than transportation that has made the concept of global village a reality, कि कम्युनिकेशन के द्वारा सैटेलाइट कम्युनिकेशन हो तो it has made the concept of global village, कि मतलब सब कुछ कनेक्टेड है, अ रियलिटी। नाउ कम्स आप लोगों का जो हम एक ऑप्शन आया था आप लोगों का, और इसकी जगह आप याला चाहो तो ये भी अटेम्प्ट कर सकते थे कि evaluate the role and importance of roads in the economic development of India, कि किस तरह से इंडिया के इकोनॉमिक डेवलपमेंट में रोड्स हेल्प करती हैं, ठीक है। तो ये है आप लोगों का सबसे पहले कि आप इस तरह से स्टार्ट कर सकते हो कि India has the second largest road network in the world, ठीक है। उसके बाद आप डायरेक्ट आ सकते हो importance of roadways in India, या फिर आप रोड ट्रांसपोर्ट की डेफिनेशन से भी स्टार्ट कर सकते थे, या फिर इस तरह का कोई पॉइंट लिख दो कि इंडिया का सेकंड लार्जेस्ट रोड नेटवर्क है, या फिर इतने किलोमीटर रोड्स हैं हमारे यहाँ। और इंपॉर्टेंस ऑफ रोडवेज की हम बात करें तो आप लोगों के 9 पॉइंट्स हैं, इनमें से आप कोशिश करिएगा कि 7 8 आप लिख के आओ, ठीक है, क्योंकि 7 8 नहीं, सॉरी, ये 3 मार्क का क्वेश्चन है, तो आप कोशिश करना कि आप 5 तब भी एक तरह सेंस में रेलेवेंट पॉइंट्स लिख के आना कि like for example it provides better connectivity rural and urban areas, hence advancement of rural India, कि रूरल एरियाज में आप लोगों के कोई गुड्स जाने हैं तो, क्योंकि देखो बात यहाँ पर कर रहा था इकोनॉमिक डेवलपमेंट की ना, तो रूरल डेवलपमेंट, रूरल एरियाज और अर्बन एरियाज को कनेक्ट करता है, एक कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है, जिसके द्वारा आप लोगों के अर्बन एरियाज से फिनिश्ड गुड्स रूरल एरियाज में पहुंचते हैं, रूरल एरियाज से आप लोगों का जो रॉ मटीरियल है वो अर्बन एरियाज जाता है, ठीक है। And during the transportation of goods from ports to their destination it is very important to have better road connectivity so that time, fuel and money can be saved and hence ultimate economic development occurs. कि पोर्ट्स फॉर एग्जांपल बाहर से फॉरेन कंट्रीज से आप लोगों के बिग बिग शिप्स में आप लोगों की चीजें आ रही हैं, तो जो पोर्ट है वहां से लेकर जहां पहुंचना है उसे, कि मतलब आपके होलसेल मार्केट का हो या फिर मतलब एक किसी बिग डीलर के पास एक प्रॉपर रोड का होना बहुत ज़रूरी है, जिससे एक सेंस में आप लोगों का टाइम भी बच सके एंड फ्यूल एंड मनी सब कुछ आप लोगों का बच सके और इकोनॉमिक डेवलपमेंट इस सेंस में अकर होगा। मतलब इस तरह इकोनॉमिक डेवलपमेंट को एक बूस्ट मिलेगा कि पोर्ट से आप लोगों के goods and service, goods and ये सब चीज़ें आ रही हैं तो वो सब आप लोगों के बहुत स्मूथली एक, एक सेंस में पहुंच जाए अपनी डिमांड सेंटर पर। और थर्ड है to link every remotest area तो with the mainstream of economy it's very much important. तो देखो एक सेंस में कह रहा है कि जो रिमोट एरियाज हैं हमारी कंट्री के, कि नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट हो, माउंटेनियस रीजन्स हो, देखो वहाँ ट्रेन वगैरह तो चल नहीं सकती इंडिया में फिलहाल, मतलब, मतलब जनरली बहुत कम ही ऐसी जगह हैं हिल साइड्स जहाँ पर आप लोगों के रेलवे कनेक्टिविटी है, तो वहाँ रोड्स एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं कि जो रिमोट एरियाज हैं उन्हें मेन सिटी से या फिर मेन इकोनॉमी से कनेक्ट करने के लिए रोड कनेक्टिविटी is important.
एंड आप एग्जाम्पल यहाँ पर दे सकते हो जम्मू कश्मीर या नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट का। और फोर्थ है even road connectivity is important in linking intra state urban areas and inter state for, मतलब, अ, दो एक स्टेट के अंदर रीजन्स जो हैं intra state and inter state, मतलब इंट्रा स्टेट कनेक्टिविटी और इंटर स्टेट कनेक्टिविटी, ताकि एक बेटर ट्रांसपोर्ट हो गुड्स एंड सर्विसेज का। और मतलब सिंपल सी बात कि टाइम पर goods and services demand centre पर पहुंच सके, कि डिमांड अभी इस चीज़ की हो रही है तो वहां पर पहुंच सके, ऐसा ना हो कि मतलब महीनों महीनों तक सामान नहीं आ पा रहा है, ये चीज़ यहाँ पर कहना चाह रहा है, ठीक है। And, uh, uh, hence for overall development in terms of saving time, money and reduction in pollution and CO2 emission level. तो रोड कनेक्टिविटी इस तरह से आप लोगों की इंपॉर्टेंट है। और फिफ्थ पॉइंट आप लोगों का कह रहा है कि rural economy would be connected with, uh, urban economy, roads के द्वारा ये सब पॉसिबल हो पाता है। And faster accessibility of health, education and other facility, जहां प्रॉपर रोड्स होती हैं देखिएगा वहाँ health, education and other facilities जो होती है ना, इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज जिसे हम कहें, वो सब फॉलो करती हैं। बेटर रोड्स नहीं होंगी तो आप बहुत कम देखोगे कि जहाँ बेटर रोड्स हैं हेल्थ सेंटर भी इस तरह से हैं। बेटर रोड्स मीन्स आप लोगों का ओवरऑल डेवलपमेंट, इस तरह से आप पॉइंट लिख सकते हो। और इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट भी बढ़ेगा, इंटरनल सिक्योरिटी विल इंप्रूव और सोशल कनेक्टिविटी विल इंप्रूव, ठीक है, कि लोग अर्बन एरियाज के जो लोग हैं रूरल एरिया से कनेक्ट हो पाएंगे, ये चीज़ें। अब हम आते हैं आप लोगों के सेक्शन डी पर। आई होप आप लोगों को मतलब बोर नहीं हो रहे होगे, बिकॉज देखो यार जितना भी डिस्कशन है ना आप लोगों के एग्जाम में बहुत काम आएगा। term2exam जब आप देने जाओगे तो मेरा ट्राई ये है कि मैं आप लोगों को हर एक चीज़ समझा पाऊँ कि पॉइंट वाइज लिखना है, कैसे आप लोग आंसर अटेम्प्ट करोगे, कितने पॉइंट्स लिखोगे। तो लॉन्ग आंसर क्वेश्चन अब स्टार्ट हो चुके हैं, जो कि तीन क्वेश्चन आप लोगों के sample paper में है और इसी तरह आप लोगों के बोर्ड एग्जाम में भी आएंगे। मतलब आप लोगों को तीन क्वेश्चंस आंसर करने पड़ेंगे जो कि पांच मार्क्स का हर एक क्वेश्चन होगा, ठीक है। तो पांच मार्क्स के क्वेश्चन में पॉइंट वाइज लिख रहे हो तो मिनिमम सेवन टू एट पॉइंट्स लिख के आइएगा। और बेस्ट पॉसिबल अगर टाइम आप लोगों के पास रहता है, बहुत अच्छा पेपर जा रहा है, मतलब अच्छा इन द सेंस कि बहुत आप लोगों के पास एक डेढ़ घंटा बचा है लॉन्ग आंसर करने के लिए, तो आप मतलब टेन पॉइंट्स भी मेंशन कर सकते हो। देखो पॉइंट वाइज लिखना बहुत ईजी होता है, बट मेक श्योर आप लोगों के पॉइंट्स करेक्ट हो, ठीक है, उसमें कोई गलती नहीं होनी चाहिए। लाइक आप कोई फैक्ट मेंशन कर रहे हो, कोई फिगर मेंशन कर रहे हो, तो वो गलत नहीं होना चाहिए। और क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। सबसे पहले पूछ रहा है how do quaternary services differ from tertiary services, कि देखो हमारे पास, अ, आप लोग का जो टर्शरी एक्टिविटीज वाला क्वेश्चन है उसमें डिफरेंशिएट आप लोगों को करना है सिंपल सा कि क्वाटरनरी सर्विसेज किस प्रकार से अलग है आप लोगों के टर्शरी सर्विसेज से। उसके बाद you have to give three reasons as to why the service sector in developing and developed countries is growing faster than manufacturing sector, कि ऐसा क्यों हो रहा है कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से ज्यादा आप लोगों का ग्रो कर रहा है सर्विस सेक्टर। लाइक आप हमारी कंट्री इंडिया भी देखो तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का कंट्रीब्यूशन बहुत कम है, मतलब जितना अभी ओवरऑल चल रहा है सर्विस सेक्टर कहीं ज्यादा है, ठीक है। तो आप लोगों को क्वेश्चन बताना है, आई होप आप लोगों को क्वेश्चन समझ आ गया हो। अब देखो आते हैं कि the activities which involves intangible outputs and are relatively attached from material production such as the services of technician और teacher are referred to as tertiary activities.
कि एक सेंस में टर्शरी एक्टिविटीज़ वो हैं जो इनटेंजिबल आउटपुट प्रोड्यूस कर रही हैं। लाइक एक टीचर पढ़ा रहे हैं तो वो क्या प्रोड्यूस कर रहा है, एक ह्यूमन रिसोर्स प्रोड्यूस कर रहा है वहाँ पर कि आप लोग कोई चीज़ सीख रहे हो, स्किल सीख रहे हो, आप गिटार क्लास जा रहे हो, तो ये सब चीज़ें आप लोगों की एक मतलब इनटेंजिबल आउटपुट प्रोड्यूस हो रहा है जिसे, जिसे हम छू नहीं सकते पर एक सेंस में वो आउटपुट है। And are relatively attached from material production, कि मटीरियल प्रोडक्शन से एक सेंस में ये अटैच्ड है, ठीक है। तो these are आप लोगों की टर्शरी एक्टिविटीज़। अब वो activities which are concern with knowledge such as education, information, research and development, ये जितनी भी सारी चीज़ें कि आप लोगों के किसी वैक्सीन पर रिसर्च हो रहा है या फिर मतलब कोई भी ऐसी बड़ी चीज़ है ना, कोई, अम, आप लोगों की एक सेंस में कह सकते हो फिजिक्स पर कोई बड़ी रिसर्च हो रही है, तो all such major task to think, research and development जो चीज़ें हैं these are आप लोगों की क्वाटरनरी एक्टिविटीज़, ठीक है। टर्शरी एक्टिविटीज़ में आप लोगों का प्रोडक्शन हो रहा है इंटेंजिबल आउटपुट्स का, और क्वाटरनरी एक्टिविटीज़ में आप लोगों की रिसर्च एंड डेवलपमेंट हो रही है, सिंपल सी चीज़, ठीक है। और the rising per capita income in both developed and developing countries has generated proportionately larger increases in many kinds of services. कि देखो जितना भी आप लोगों का डेवलपमेंट हो रहा है ना, डेवलप्ड हो कंट्रीज कह लो या डेवलपिंग कंट्रीज कह लो, यहाँ पर हम देखते हैं कि सर्विस सेक्टर का कंट्रीब्यूशन बहुत ज्यादा है डेवलपमेंट में, because there is demand for educational services at all levels, क्योंकि एजुकेशन आप लोगों के सर्विस सेक्टर का पार्ट होता है ना। ओवरऑल जब हम उठा के देखें तो there is demand for education service at all levels with increase in demand for literacy and computer skills, ठीक है। तो क्योंकि देखो सर्विसेज में क्या है ना, बहुत सारी चीज़ें आप लोगों की आती हैं, आप लोगों का ट्रेड आता है सर्विस सेक्टर के अंदर, आप लोगों का कम्युनिकेशन आता है सर्विस सेक्टर के अंदर, आप लोगों का ट्रांसपोर्टेशन कम्युनिकेशन, आप लोगों का जो ट्रांसपोर्ट है वो भी आप लोगों का सर्विस सेक्टर के अंदर आता है। इसलिए जो सर्विस सेक्टर का कंट्रीब्यूशन है वो हमें लगता है कि इतना बहुत ज़्यादा है, because उसमें आप लोगों का ट्रेड, कम्युनिकेशन, ये सब चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है। Demand for non direct production workers is also increasing proportionately, uh, in most manufacturing companies as these companies need more clerical staff, sales people, research and other works. तो जो नॉन डायरेक्ट प्रोडक्शन वर्कर्स हैं वो भी एक सेंस में इंक्रीज हो रहे हैं कि फॉर एग्जांपल आप लोगों को एक टैक्स कंसल्टेंट है, ठीक है, आखिर में वो आपका डायरेक्ट प्रोड्यूसर तो है नहीं कि वो आपका जो सीए है कोई या फिर कोई टैक्स कंसल्टेंट है वो जा रहा है, वो डायरेक्ट कोई गुड प्रोड्यूस कर रहा है, बट वो अपनी सर्विस दे रहा है, ठीक है। कोई बिजनेस लॉयर है कि मतलब ली-, कोई फर्म है, अगर कंपनी कोई प्र-, प्र-, प्रोडक्शन कर रही है, वो एनवायरनमेंट के किसी लॉ के अगेंस्ट जा रहा है, तो वो उसे फाइट करेगा कि मतलब हाँ ये, ये वाला प्रावधान है कि वाला ये मतलब, मतलब एक सेंस में आप लोगों को सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं कि इसलिए आज भी जो हम देखते हैं कि बहुत सारी फैक्ट्रीज हैं वो बहुत ज़्यादा टैक्स कंसल्टेंट्स वगैरह को एम्प्लॉय करती है, ठीक है। And medical service have also increased in Europe, North America and Japan because of an increase in demand for medical care from elderly population. और मेडिकल सर्विसेज भी आप लोग की इंप्रूव हुई हैं क्योंकि देखो ये सर्विस सेक्टर का ही पार्ट है again, because increase in demand की जो एल्डरली पॉपुलेशन है उनको मेडिकल फैसिलिटीज आपकी ज़्यादा चाहिए, इसलिए आप लोगों की जो सर्विस सेक्टर है वो इतना ग्रो कर रहा है। And the increasing value of time has led to more household functions being accomplished outside of home.
कि जो टाइम की वैल्यू अब हम करना सीख चुके हैं, uh, it has led to more household function, मतलब जितने हमारे घर में चीज़ें हो, हो सकती थी वो हम बाहर कर रहे हैं अब, ठीक है, कि हमें मतलब एक सेंस में हम आउटसोर्स कर देते हैं उस चीज़ को कि मतलब, अ, अभी हमारे पास टाइम नहीं है इस चीज़ को करने का, हमें प्रोजेक्ट नहीं बनाना है। फॉरेन कंट्रीज में ऐसा होता है वैसे कि मतलब आपको प्रोजेक्ट मिला है, आपको नहीं बनाना है तो आप उसे आउटसोर्स कर देते हो कि आप अगर, अगर आप किसी दूसरी चीज़ में बिजी हो, आप लोगों को कोई अपनी दूसरी स्किल परस्यू करनी है, ठीक है। तो ये सिंपल यहाँ पर अकम्प्लिश्ड आउटसाइड होम में कह रहा था कि आप आउटसोर्स कर रहे हो, किसी और से करवा ले रहे हो चीज़ को, ठीक है। This is service again. तो सर्विस सेक्टर इसलिए आप लोगों का हम देखते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से ज़्यादा आप लोगों के प्रपोर्शन में ग्रो कर रहा है, ठीक है। एंड now comes आप लोगों का क्वेश्चन नंबर 8 की how is the use of plastic bags harmful for environmental degradation, कि किस तरह प्लास्टिक बैग्स का जो यूज है it is harmful for environment, कि एनवायरनमेंट में क्या उसके बुरे इंपैक्ट पड़ रहे हैं। आप लोग देखो ये बहुत ईजी क्वेश्चन है, ठीक है। ये ट्वेल्थ चैप्टर जो आप लोगों का ज्योग्राफिकल पर्सपेक्टिव वाला है India People and Economy से, उससे क्वेश्चन है, तो काफ़ी ईजी है कि सबसे पहले आप बता सकते हो कि मतलब ये तो हम जनरली सुनते ही हैं ना कि प्लास्टिक नॉन बायोडिग्रेडेबल है, उसका प्रोडक्शन कम से कम होना चाहिए, गवर्नमेंट को इस पर बैन लगाना चाहिए, उन लोगों को इस पर जागरूक होना चाहिए कि तो वही चीज़ है कि plastic debris is found absolutely everywhere, कि पूरे मतलब पूरे विश्व में हम प्लास्टिक के डेब्रिस, कचरा है, जो कूड़ा है, सब हम देख सकते हैं। वो हमारे स्ट्रीट ड्रेन्स को क्लॉग करता है, मतलब उसे जाम करता है, ठीक है, चोक करता है। It litters camp grounds and national park, कि हम किसी टूरिस्ट अट्रैक्शन ही चले जाएं तो हमें वहाँ प्लास्टिक के पॉली बैग्स दिखते हैं। एंड ठीक है, तो but thanks to run off and to our fondness for directly dumping our trash into rivers, कि हम मतलब अपने जो वेस्ट है पॉलिथीन वगैरह कचरा वगैरह, कोई नई बात नहीं है, ठीक है, सबने ये चीज़ देखी होगी कि आसपास के जो नाले होते हैं, नदियाँ होती हैं, उनमें हम फेंक देते हैं ये चीज़ें। और उसके बाद when plastics are broken down की ये मतलब एक स्मॉल पीसेस में वो होते हैं, और ये जो एनिमल्स हैं वो भी कंज्यूम कई बार कर लेते हैं कि फॉर एग्जांपल कभी कोई काउ है या फिर कोई भी एनिमल है, वो अगर कुछ खा रहा है, मतलब वो मतलब एक तरह से लिटर ग्राउंड से, तो कई बार वो प्लास्टिक भी उनके अंदर चले जाता है पेट के अंदर, ठीक है। It affects all organism in the food chain from tiny species like plankton to whales की एक्वेटिक लाइफ को भी अफेक्ट करता है, हर चीज़ को आप लोगों के प्लास्टिक बैग्स अफेक्ट करते हैं। तो ये चीज़ आप लोगों को बतानी है। और उसके बाद ये कुछ पॉइंट्स आ जाएंगे कि chemicals added to plastics are absorbed by human bodies, कि जो पानी हमारे घरों में आता है, कई बार क्या होता है कि उसमें भी मतलब जो प्लास्टिक ब्रेक डाउन होके होता है ना, तो वो हम भी कंज्यूम कर सकते हैं, तो हमें हमारी हेल्थ पर भी बुरा इफेक्ट को डाल सकता है। और plastic debris laced with chemicals are often ingested by marine animals, की एक्वेटिक एनिमल्स जो हैं फिश वगैरह वो भी उसे कंज्यूम कर लेती हैं, जिससे मतलब उन्हें वो उनकी डेथ हो जाती है, ठीक है। तो एक्वेटिक लाइफ बहुत ज़्यादा इससे अफेक्ट होती है। Floating plastic waste which can survive thousand of year in water serve as mini transportation device for invasive species disrupting habitats, की उस पर जो छोटे छोटे जर्म्स होंगे, ठीक है, वो सब आपके वाटर में जा सकते हैं। तो ये चीज़ें आप लोगों की। And plastic buried deep in landfills can leach harmful chemicals that spread into ground water की लैंडफिल में हम जो करते हैं ना कि प्लास्टिक की आप लोगों की मतलब कहीं पे ज़मीन के अंदर डाल दिया प्लास्टिक को, तो उससे क्या होता है कि वो हार्मफुल केमिकल्स प्रोड्यूस कर सकता है ग्राउंड वाटर के लिए। Around 4% of world oil production is used as feedstock to make plastics and similar amount consumed by energy in the process. तो देखो ये सिंपल पॉइंट्स हैं कि प्लास्टिक किस तरह से आप लोगों का हार्मफुल होता है। इसमें आप एक अपना भी आंसर लिख सकते हो, बट कुछ कुछ पॉइंट्स यहाँ से मेंशन कर लेना, मतलब एनसीईआरटी बुक से अपने।
और नेक्स्ट है आप लोगों का कि the disposal of urban waste has become a serious concern for the local authorities, analyse the statement with suitable example. तो ये क्वेश्चन अगेन बहुत ईजी है, इसमें आप लोगों को अर्बन वेस्ट के बारे में बताना है कि मतलब सिटीज़ में किस तरह से आप लोगों का सबसे पहले तो बता दो कि सिटीज़ की प्रॉब्लम्स क्या-क्या होती हैं, ठीक है। फिर आप बता, आप आओ कि अर्बन वेस्ट मतलब जो अर्बन एरियाज में जो लोग कूड़ा कचरा करते हैं वो किस तरह से एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन सकता है। तो पहले तो कि अर्बन एरियाज में आप लोगों का ओवर क्राउडिंग होती है, बहुत ज़्यादा कंजेस्टेड एंड इनसफिशिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर रहता है कि घर बहुत पास पास होते हैं, जिससे क्या होता है कि there is huge urban waste की पॉपुलेशन सबसे पहले वहाँ बहुत ज़्यादा है तो लोग जितना कंज्यूम करेंगे उतना आप लोग कूड़ा कचरा भी प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है। और there are two sources of urban waste, household और डोमेस्टिक सोर्स एंड इंडस्ट्रियल और कमर्शियल सोर्सेज, कि या तो आपके घरों से कूड़ा कचरा प्रोड्यूस हो रहा है या फैक्ट्रियों से। तो this mismanagement of urban waste disposal is a serious problem, कि ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। And tons of waste come out daily in metropolitan cities and are burned, कि आप अगर आप शहर से बाहर कभी चले जाओ ट्रेंचिंग ग्राउंड की तरफ तो वो मतलब आप देख भी नहीं सकते उसे, इतने सारे मतलब जो हीप्स ऑफ आप कह सकते हो ना कि कूड़ा कचरा उन्हें जलाया जाता है, जिससे वो जो स्मोक रिलीज करते हैं वो एयर को पॉल्यूट करता है। तो और lack of sewers and और other means to dispose human excretes safely and inadequacy of garbage collection sources add to water pollution, की जो ह्यूमन एक्सक्रीटा है उसको भी प्रॉपरली ट्रीट नहीं किया जाता है, जिससे फिर वो पानी में मिक्स होता है एंड हमारी ह्यूमन बॉडी को अफेक्ट करता है, ठीक है। The concentration of industrial units has given rise to आप लोगों के इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स की, मतलब फैक्ट्रीज आ चुकी हैं। लाइक दिल्ली में जो रिसेंट स्मॉग हुआ था आज से दो तीन महीने पहले की दिवाली के बाद जो स्मॉग आ गया था, उसके बाद कई सारी फैक्ट्रीज का प्रोडक्शन कुछ टाइम के लिए बंद करना पड़ा एक हफ्ते के लिए। तो ये चीज़ें कि जो अर्बन सेंटर्स में इंडस्ट्रियल यूनिट्स का जो कंसंट्रेशन रहता है ना, it gives to serious environmental problems and dumping of industrial waste into rivers is the major cause of pollution. तो ये सब आप लोग मेंशन कर सकते हो, ठीक है। और improper disposal of solid waste attract rodents and flies की आप कहीं भी चले जाओ वहाँ पर आप देखोगे कि किसी सड़क के किनारे अगर कूड़ा कचरा पड़ा है तो उस पर मक्खियाँ वगैरह उड़ती हैं, तो एक फाउल स्मेल हमें देता है। तो ये मतलब एक तरह से लैंडस्केप को भी खराब करता है कि जो आप सीनरी किसी प्लेस की है उसको भी खराब करता है, ठीक है। तो ये आप लोगों का था। अब नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर नाइन। ये सिंपल सा देखो बहुत आसान क्वेश्चन है, ये आप लोगों के Indira Gandhi canal command area का क्वेश्चन है कि क्या मेजर्स लिए गए टू अचीव इकोलॉजिकल सस्टेनेबिलिटी की, वहां पर highlight the measures propose to promote sustainable development की वहां सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्रमोट करने के लिए आप लोगों के इंदिरा गांधी कैनाल में क्या क्या मेजर्स लिए गए। तो आप लोगों के बुक में कुछ सेवन एट पॉइंट्स हैं, उनमें से आप लोग करीब फाइव पॉइंट्स मेंशन कर दीजिएगा। लाइक आप लोगों का है कि सबसे पहला seven measures propose to promote आप लोगों के सस्टेनेबल डेवलपमेंट की Indira Gandhi canal command area में किस तरह से सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो कि आप लोगों के बाकी चीजें हार्म को हार्म ना करे वो। तो सबसे पहला कि strict implementation of water management policy की मतलब सबसे पहले जो स्टेज वन में एरियाज आते हैं वहाँ प्रोटेक्टिव इरिगेशन हो कि कम कम पानी आप लोगों का इस्तेमाल किया जाए, एंड स्टेज टू में आप लोगों का एक्सटेंसिव इरिगेशन हो क्रॉप की। ऐसा नहीं कि स्टेज वन में जो एरियाज आ रहे हैं जो वाटर डेफिशिएंट एरियाज है वहीं बहुत ज़्यादा लोग पानी कंज्यूम कर लें। तो ये चीज़ की जो वाटर मैनेजमेंट पॉलिसी है उसका स्ट्रिक्ट इंप्लीमेंटेशन हो पहले।
And second is in general the cropping pattern shall not include water intensive crop. तो देखो जैसा आप सभी लोग जानते हो कि Rajasthan as a area, as a geography कभी एक ऐसा एरिया नहीं था कि जहाँ आप राइस या मतलब वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स ग्रो कर सको, बट इंदिरा गांधी कैनाल के आने के बाद लोगों ने राइस भी उगाया वहाँ पर, मतलब बहुत सारी इस तरह की वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स उगाई जाने लगी। तो इसमें एक सजेशन ये है सस्टेनेबल डेवलपमेंट को प्रमोट करने का कि वो जनरली एक नेचुरल आप लोगों का वाटर इंटेंसिव क्रॉप को प्रोड्यूस करने वाला एरिया नहीं था, तो उसके क्रॉपिंग पैटर्न से छेड़छाड़ मत करो। It shall be adhered to and people shall be encourage to grow plantation crop. आप वो क्रॉप्स ग्रो करो जिन्हें पानी बहुत कम लगता हो, आप प्लांटेशन क्रॉप्स उगाओ, बट आप उन क्रॉप्स को मत उगाओ जो बहुत ज़्यादा पानी की खपत करते हैं, मतलब जिन जो पानी बहुत ज़्यादा कंज्यूम करते हैं, ठीक है। And third is the C A D program such as lining of water courses, land development and levelling and warabandi system which is equal distribution of canal water in command area shall be effectively implemented. ताकि आप लोगों का जो पानी का लॉस हो रहा है, कहीं से आपकी कैनाल मतलब कैनाल से पानी लॉस हो रहा है, कैनाल जो आप जा रही है कहीं और को पानी चले जा रहा है, तो वो सबको इसलिए आप लोगों का प्रॉपर आप लोगों के लाइनिंग ऑफ वाटर कोर्सेज हो, लैंड डेवलपमेंट एंड लेवलिंग हो, आप लोगों का जो वाराबंदी है कि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो, कैनाल कमांड एरिया में जितने भी एरियाज आते हैं, ऐसा ना हो कि यार एक रीजन ऐसा है जहाँ सारा पानी चले जा रहा है कैनाल का एंड दूसरा बिल्कुल हाँ मतलब पानी नहीं पहुंच पा रहा है, तो ये चीज़ें हों। Fourth the areas affected by water logging and soil salinity shall be reclaimed, कि जिन एरियाज में आप लोगों का वाटर लॉग हो रहा है मतलब दिक्कत कर रहा है and soil salinity, soil saline हो गई है, it should be reclaimed, उसे वापस उसकी पुरानी स्टेट में लाया जाए, ठीक है। The eco development through afforestation, shelter belt plantation and pasture development is necessary particularly in the fragile environment of stage 2, कि आप लोगों का एक सेंस में इकोलॉजिकल डेवलपमेंट जरूरी है, एफॉरेस्टेशन आप लोगों को करनी है, शेल्टर बेल्ट प्लांटेशन करनी है, पास्चर डेवलपमेंट, ये सभी चीजें नेसेसरी हैं, ठीक है। And sixth is the social sustainability in the region can be achieved only if the land allottees having poor economic background are provided adequate financial and institutional support for cultivation of land. कि जो एक सेंस में जो सोशल सस्टेनेबिलिटी है कि देखो यार अभी हमने एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी की बात तो कर ली, पर जो सोशल सस्टेनेबिलिटी उस रीजन की, जो वहाँ पर लोगों को लैंड अलॉट हुई है जिनके पास उतना पैसा नहीं है, which are who are poor, उन्हें प्रॉपर आप लोगों के फाइनेंशियल एंड इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट देना चाहिए, उन्हें प्रॉपर लोन प्रोवाइड करो ताकि वो लैंड को कल्टीवेट कर सकें, जो कैनाल वाटर मिल रहा है इंदिरा गांधी कैनाल से उससे वो खेती कर सकें, ठीक है। And sixth is seventh, the economic sustainability in the region can not be attained only through development of agriculture and animal husbandry. तो यहाँ पर ही आप लोगों का ये कहना चाहता है कि उस एरिया में सस्टेनेबिलिटी लाने के लिए क्रॉप्स का डाइवर्सिफिकेशन भी जरूरी है। एलिट एक्टिविटीज लाइक आपका हॉर्टिकल्चर, आप लोगों का सेरिकल्चर, आपका जितने भी दूसरे कल्चर्स होते हैं, आप लोगों का फ्लोरिकल्चर, फ्लावर्स की ग्रोथ करना, ग्रो फ्लावर्स को ग्रो करना, तो ये सबको भी प्रमोट करना चाहिए। द डाइवर्सिफिकेशन ऑफ, इससे क्या होगा कि डाइवर्सिफिकेशन आएगा, किसी पर्टिकुलर किसान को किसी पर्टिकुलर क्रॉप पर आप लोगों को डिपेंड नहीं रहना पड़ेगा कि इसकी फसल इस बार खराब भी हो गई तो मतलब सुसाइड अटेम्प्ट करना पड़े उसे, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर कहना चाह रहा है। And establishment of functional linkages between basic village, तो ये आप लोगों के कुछ मेजर्स हैं जिनसे हम क्या नाम कहते हैं उस एरिया को सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्रोवाइड कर सकते हैं, प्रमोट वहाँ सस्टेनेबल डेवलपमेंट को कर सकते हैं, ठीक है। तो अब आप लोगों का section E, the last section, map based question.
तो देखो तीन चार दिन पहले मैंने इस पर वीडियो ऑलरेडी अपलोड करा था एंड जब मैंने पेपर देखा ना, मतलब सारे क्वेश्चन उसी मैप वीडियो से थे, तो सेम आप लोगों का रहने वाला है बोर्ड exam में। तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूंगा उस मैप वीडियो की, अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है जाओ उसे देखो। उसकी पीडीएफ भी मैं जल्द ही प्रोवाइड कर दूंगा लर्निट्रेड डॉट इन जो हमारी वेबसाइट है, अपनी वेबसाइट है। तब तक आप उस वीडियो को देखो, उसमें जितने भी क्वेश्चंस मैंने कराए ना उससे बाहर आप लोगों का नहीं आने वाला। सेम आप लोगों का sample paper देख लो, iron ore mine sample paper आप लोगों को कल रिलीज हुआ, आप जाके उस वीडियो को देखना, वो sample paper से पहले आ गई थी मैप वीडियो। उसमें आप देखोगे कि मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस यही है, मतलब जो ये क्वेश्चन आए ना वहीं से हैं। तो iron ore mines of Chhattisgarh simple है, ये आप लोगों का क्या है देखिए, दिस इज योर आप लोगों का बेलाडीला माइंस, ये मैंने करा रखा है मैप वीडियो में। And oil refinery located in Uttar Pradesh, Uttar Pradesh में कौन सी ऑयल रिफाइनरी है मैप जो सिलेबस के अकॉर्डिंग था, इट इज मथुरा। हाँ, एक ये वाला आप लोगों का इस तरह से पूछा कि the largest lignite coal mines, तो ये आप लोगों की नेवेली कोल माइंस। ये आपका टेक्स्ट से एक क्वेश्चन आपसे पूछ लिया गया कि आपको एक कीवर्ड दे दिया, एक लाइन दे दी आप लोगों की लार्जेस्ट लिग्नाइट कोल माइंस कौन सी है, तो ये नेवेली है, ठीक है। And eastern most terminal of east west corridor की जो ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर है जो आपका सिलचर असम में जो है उससे वहां से पोरबंदर जाता है वेस्ट में, तो उसका ईस्ट मोस्ट टर्मिनल कौन सा है, मतलब ईस्ट साइड उनकी ईस्टर्न पॉइंट कौन सा है, it is Silchar. And southern metropolitan city connected by golden quadrilateral, तो जो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सिटीज चार मुख्य शहरों को कनेक्ट करता है आप लोगों का, उसका सदर्न मेट्रोपॉलिटन सिटी जो साउथ में है, इट इज चेन्नई, ठीक है। And oldest copper mines of Rajasthan, these are Khetri mines, ठीक है। तो ये आप लोगों का मैप था। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो। लास्ट जो क्वेश्चंस हैं आप लोगों के फॉर विजुअली इंपेयर्ड कैंडिडेट्स, ध्यान रखना जो जनरल कैंडिडेट्स हो ना, जिनको मतलब ये ऐसी प्रॉब्लम नहीं है आई साइट की, जो मतलब एक सेंस में आप लोगों को आप विजुअली इंपेयर्ड नहीं हो, वो प्लीज़ अटेम्प्ट मत करना। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, आप लोगों को ये वाले क्वेश्चंस नहीं आते हैं तो आप क्या करते हो, ये वाले क्वेश्चन को अटेम्प्ट करके आते हो। These are only for visually impaired students, ठीक है। हालांकि इसमें भी क्वेश्चंस लगभग सेम ही हैं, ऐसा कोई डिफरेंट नहीं है, बट अगर आप लोगों के पेपर में डिफरेंट आते हैं, आप सोचते हो मैप मुझे नहीं आ रहा, मैं ये वाला क्वेश्चन कर लेता हूँ, ऐसा मत कीजिएगा, ठीक है। तो ये था इस वीडियो के लिए। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो। मैप आप अच्छे से प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा। बाकी Geography के किसी भी चैप्टर में आप लोगों को डाउट आ रहा है तो नीचे मैंने अपने चैप्टर एक्सप्लेनेशंस अपलोड किए हैं, आप वहां जाकर देख सकते हो उन्हें। आप लोगों को हर एक से एक बेहतर कंटेंट मिलेगा, ठीक है। कोई भी दिक्कत हो, डाउट हो, तो जिस पर्टिकुलर चैप्टर को आप पढ़ रहे हो उसके नीचे कमेंट कर दीजिएगा, I will surely answer your query. और ठीक है, लर्निट्रेड डॉट इन पर जाइएगा, नोट्स वगैरह कुछ भी चाहिए हो डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक मिल जाएगी, वहां से आप लोगों को नोट्स वगैरह सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है, चैप्टर का। This was all for this video, thank you. और इस वीडियो को फैला दो, आपके जितने भी दोस्त हैं जिनका CLASS-12 में Geography है, term2exam देने जा रहे हैं, उन सब तक ये वीडियो पहुंचाओ, ठीक है।